Hello hello friends, and many times we are stuck in a situation जहाँ पर हमें जो SlideShare का जो PPT होता है वो download करना होता है। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक टॉपिक सर्च करा है और उस पर मैंने PPT निकाला है, तो मुझे काफ़ी सारे यहाँ पर रिजल्ट्स आ रहे हैं और बट ये जितने भी रिजल्ट्स हैं ये सारे SlideShare पर अवेलेबल है। सो, जब भी मैं PPT को देखने जाता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी सारे एड्स वगैरह आते हैं। सो, और ये एड्स जो है काफ़ी अनोइंग होते हैं, तो हम लोग इसको download करने के लिए ऑप्शन में जाते हैं, बट यहाँ पर जो है हमसे सब्सक्रिप्शन के पैसे मांगे जाते हैं। We are asked for two ninety nine rupees. तो इसका कोई अल्टरनेटिव है क्या? So there is a alternative for this. आप ये पूरी PPT download कर सकते हैं, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो है इसका गलत उपयोग ना करें। आप लोग को क्या करना है कि जो इसके लिंक है इसको आप कॉपी कर लीजिए एंड जस्ट यहाँ पर आपको एक वेबसाइट है SlideShare downloader, SlideShare slideshare download free, yes. तो SlideShare downloader में आपको जाना है और आप जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको ये वेबसाइट दिख जाएगी। यहाँ पर आपको जाना है और पहली लिंक पे क्लिक कर देना है। इस तरीके की वेबसाइट है। यहाँ पर आपने जो लिंक कॉपी करा था वहाँ पर ये जो लिंक आपने कॉपी करा था इस SlideShare downloader का, इसको यहाँ पर आपको लिंक को कॉपी कर लेना है अपनी जो PPT है SlideShare की, और यहाँ पर ला करके इसको पेस्ट कर देना है। आप जैसे ही पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको download पे क्लिक करना है। Download पे क्लिक करने के बाद आपको ऐसा ऑप्शन आ जाएगा जिसमें आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन कौन सी स्लाइड्स को कॉपी करना है या फिर download करना है। अगर आपको सारी स्लाइड्स को कॉपी करना है या फिर download करना है तो आप इसमें सिलेक्ट ऑल पे क्लिक कर दीजिए और जस्ट download पे क्लिक कर दीजिए। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर download जो है हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड्स में जा करके कि किस तरीके से पूरा जो PDF है वो आपके पास download हो, हो चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये देखो, ये जो PDF है पूरा download हो गया है और ये मेरे कंप्यूटर में सेव हो गया है। आई थिंक सो यहाँ पर जो है आप अपना फॉर्मेट भी चूज़ कर सकते हैं, PDF download करना है, PPT download करना है या इमेज फॉर्म में download करना है, तो आप किसी भी फॉर्म में यहाँ पर download कर सकते हैं। बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आपका आपका जो आप काम कर रहे हैं वो मतलब एजुकेशन से रिलेटेड ही करें और इसमें कोई भी दूसरी तरीके की पायरेसी ना करे, बिकॉज ऐसा लीगल नहीं है करना। एंड आई होप सो कि आप जो ऑथर है उनको क्रेडिट भी प्रॉपरली देंगे, है ना। Thank you so much for watching the video.